वेदों और उपनिषदों को अपौरुषेय कहा जाता है। मतलब किसी ने भी वेद और उपनिषद को नहीं लिखा है, मतलब किसी मनुष्य ने वेद और उपनिषद को नहीं लिखा है, वो सीधा परमात्मा और परम तत्व का ही ज्ञान है। तो इस चीज़ को लेकर के काफ़ी लोग बोलते रहते हैं कि कैसी अवैज्ञानिक बातें, तर्कविहीन बातें आप लोग करते हो कि किसी मनुष्य ने नहीं लिखा है, ऊपर से आए हैं। दोस्तों, पूरा वेदांत बड़ा ही तर्कशील है और वेदांत को लिखने वाले कैसे ऐसी बातें कर सकते हैं। कुछ बार क्या है, हम हमारी छोटी बुद्धि से चीज़ों को नाप नहीं पाते, समझ नहीं पाते हैं। अपौरुषेय इसलिए बोला गया कि जिन लोगों ने, जिन ऋषियों ने वेदों और उपनिषदों को लिखा, उनको व्यक्तिगत लोकेशना नहीं थी, उनको कोई मान नहीं चाहिए था, उनको नहीं था कि भाई हमारा कोई नाम हो या हमें क्रेडिट मिले। इतने ऊंचे लोग थे जो खुद को शरीर नहीं मान रहे हैं, ना यहाँ की किसी चीज़ों से उन्होंने तादाद में साथ रखा था, कोई जुड़ा भी नहीं था उनका। तो फिर उन्होंने अपने आप को न शरीर माना, ना भौतिक जो यहाँ की पहचान है वो माना। तो जब वो अपने आप को नाम ही नहीं मान रहे थे, संसार की जो उनकी पहचान थी उससे वो जुड़े ही नहीं थे, तो फिर वो कैसे अपना नाम दे सकते हैं। और निश्चित ही इसको एक homosapien ने ही लिखा है, मनुष्य ने ही लिखा है, परंतु वो लोग बड़े ऊंचे थे। हमारी तरह छोटी-छोटी चीज़ों के लिए उनको ना अपना नाम, ना अपनी तख्ती, ना दान देने के बाद अपनी कोई पर्ची चाहिए थी, तो इसलिए उन्होंने कोई नाम नहीं दिया और इसको अपौरुषेय बोला। दूसरा, मनुष्य ने नहीं लिखा, इसका मतलब है कि homosapien या मनुष्य जो भी हम हैं, इवोल्यूशन से जो हम आए हैं, अगर हम ऊंचा जीने लगे, अगर हम देवों के तुल्य जीने लगे, अगर हमारे अंदर देवों के जो लक्षण होते हैं, देवों के जो कैरेक्टरिस्टिक होते हैं वो आ जाए, हम इतने ऊंचे आदमी हो जाए, तो फिर हम मनुष्य नहीं रहते हैं। वैसे तो मनुष्य है, पर हम देव कोटि के बन जाते हैं, देवतुल्य बन जाते हैं। और उसके बाद अगर हम कुछ लिखते हैं तो वो भी अपौरुषेय बन जाता है। तो ये पूरा खेल ये था कि भाई जिन्होंने ये लिखा उनको कोई ना तो क्रेडिट लेनी थी, ना अपना नाम चाहिए था, इसलिए उसको अपौरुषेय बोला गया है। अदरवाइज़ तो निश्चित ही किसी मनुष्य ने ही इसको लिखा है।